अस्सलाम वालेकुम welcome to my YouTube channel kitchen with Mehwish. मैं हूं Chef Mehwish Gee और ये है मेरे पापा।
अस्सलाम वालेकुम।
कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे, खुश रहें, आबाद रहें, अपने घरों, अपने भरों, अपने छोटों के साथ अल्लाह की हिफाजत में। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। हर घर का एक सवाल आज खाने में क्या है, तो बहुत ही मज़े की हम रेसिपी बना रहे हैं। उम्मीद करूँगी कि आपको पसंद आएगी और अगर आप चाहते हैं कि मैं नेक्स्ट रेसिपी आपकी पसंद की बनाऊँ तो जल्दी से यूट्यूब को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कमेंट में अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम लिखें, इस वीडियो को शेयर करें। तो चलें आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं।
तो आज हम आपकी रिक्वेस्ट पर बना रहे हैं कस्टर्ड, जो कि बहुत ही यम्मी रेसिपी है। सिंपल, सबसे पहले हम इसमें वन के जी जो है मिल्क लेंगे। ये फुल फैट के जो है दूध है, ठीक है। जो खुला दूध होता है ना, वही आपने यूज़ करना है, फुल क्रीम वाला, पैकेट वाला आपने बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना। और इसको हम इसके अंदर अब ऐड करेंगे चीनी। चीनी यहाँ पे मेरे पास है वन कप, ठीक है। अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा ऐड कर सकते हैं, मुझे इतनी सी पसंद है, बस ये अच्छा लगता है। और इसको हल्का सा मिक्स करेंगे और इसको जो है हम फर्स्ट बॉयल आने तक वेट करेंगे। तो जैसा कि आपको पता है मैं सबकी रिक्वेस्ट रेसिपी बनाती हूँ, आप भी कमेंट करें अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम है, इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी वही बनाऊँगी। यहाँ पे आपने चम्मच उसको उसी तरह रखना है, फर्स्ट आने बॉयल आने तक जब तक वेट करना है। साथ ही हम इसके अंदर जो है कस्टर्ड ऐड करेंगे। सिंपल एक प्याली लेंगे, इसमें चार खाने के चम्मच जो है ना आपने कस्टर्ड यूज़ करना है, ठीक है। मार्केट में हर फ्लेवर का मिल जाता है, जो आपको फ्लेवर अच्छा लगता हो वो आप इसमें चार खाने के चम्मच ऐड करें। यहाँ से आपने बहुत ही ध्यान से देखना है। जैसे आपने चार चम्मच इसमें ऐड करने हैं तो इसमें थोड़ा सा आपने पानी ऐड करना है। मेरे पास ये मैंगो फ्लेवर था, ज़रूरी नहीं है कि आपके पास दूध ही हो तो आप इसमें ऐड करें। इसमें अलहदा से आप जब इसको थोड़ा थोड़ा पानी करके ऐड करेंगे ना, मिक्स करेंगे, तो इसमें ना थोड़ी गुठलियाँ बन जाती हैं। तो वो जो अब आप इसमें ऐड करके अलहदा से मिक्स करेंगे, देखिए कितना हार्ड है। और ये देखिए छोटी छोटी इसमें जो बन गए हैं ना वाइट्स, इसको आपने रिमूव कर लेना। और इससे क्या होता है, जब आप डायरेक्ट उसमें अगर दूध में डालेंगे तो वो सारी गुठलियाँ उसमें गर्म दूध में बिल्कुल भी मिक्स नहीं होंगी। तो जैसे यहाँ जैसे यहाँ पे एक जो है फर्स्ट बॉयल आए, या आपने इसको एक बार चम्मच से हिलाना है और इसके अंदर जो हमने अलहदा से बना के रखा है ना पेस्ट, ये देखें, ये आपने थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। और यहाँ से आपने बहुत ही ध्यान से देखना है, थोड़ा थोड़ा आप ऐड करेंगे और चम्मच आपने तेज़ी से चलाना है, ठीक है। बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता नहीं चलाना और एकदम से सारा नहीं ऐड कर देना। वो क्या होता है, जब सारा आप एकदम से ऐड कर देंगे वो गर्म दूध होगा और वो फ़ौरन से गुठलियाँ बन जाएंगी। तो ये छोटी छोटी टिप्स होती हैं जो आप फॉलो किया करें। आप जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, ये जो रेड कलर का सब्सक्राइब लिखा आ रहा है यहाँ पे क्लिक करें और साथ में बेल आइकन को लाजमी क्लिक किया करें। इससे क्या होता है कि मेरी वीडियोस आपके पास जल्दी से आया करेंगे।
यहाँ पे तकरीबन दो मिनट हो गए और अब आपने इसको अच्छे से कुक करना है। देखो अभी बहुत पतला है ये और हाई टू मीडियम इसकी फ्लेम रखनी है। फ्लेम आपने बिल्कुल लो नहीं रखनी। इससे क्या होगा कि जितनी जल्दी से आप चम्मच हिलाएंगे ना तो वो गुठली नहीं बनेगी इसके अंदर। अब आपको कैसे पता चलेगा कि ये हमारा कस्टर्ड रेडी हो गया कि नहीं हो गया? यहाँ से आपने बहुत ही एहतियात से देखना है। आपने क्या करना है, इसको एक चम्मच की मदद से ऐसे उठाना है और देखना है। अगर तो ये एक अलहदा से एक प्लेट लेनी है, ठीक है। इस तरह से थोड़ा सा इसमें डाल के आपने इसको थोड़ा सा ऐसे उल्टा करना है तो ये इसका मतलब अभी पतला है क्योंकि ये नीचे आ रहा है ना। तो ये देखें यहाँ से आप जब तक ये दोबारा हम टेस्ट करेंगे ना, अगर वैसे होगा तो फिर हम मज़ीद इसको पकाएंगे। तो यहाँ पे तकरीबन तकरीबन पाँच से सात मिनट हो गए और ये देखें ये जो साइड है ना, यहाँ से आपको पता चलना स्टार्ट हो जाएगा कि कस्टर्ड थिक हो रहा है। फिर से आपने ऐसी चम्मच उठाना है, ठीक है। और ये देखिए अब तो ये आपको देखते ही पता चल गया होगा कि कितना थिक हो गया। और फिर से आप डालेंगे ना प्लेट में अलहदा से तो वो फिर नीचे नहीं आएगा, वो लिक्विड नहीं होगा। तो ये छोटी छोटी टिप्स आप फॉलो किया करें। आप जल्दी से कमेंट में लाजमी मुझे बताएं कि आपको कौन सी फेवरेट रेसिपी है, फिर मैं नेक्स्ट रेसिपी वही बनाऊंगी। अब आपने बहुत ही एहतियात से इसको देखना है। सारा कस्टर्ड आपने बिल्कुल भी एक बाउल में नहीं निकालना, ठीक है। आपने सिंपल थोड़ा सा इसके अंदर एक बाउल लेना है, गरम गरम उसमें आपने ऐड करना है। और यहाँ पर आपने इसमें जो है ना केक लेने हैं। ये फ्रूट केक हो गया, कोई भी नॉर्मल केक हो गया ना जो आपके पास अवेलेबल हो, उसको आपने छोटे छोटे पीस करने हैं और इस तरह चारों तरफ ये लगा देने। इससे क्या होगा, ये जो केक होते हैं ना, ये गरम गरम अगर हम इसके अंदर कस्टर्ड के अंदर डाल देंगे ना तो वो और सॉफ्ट हो जाएंगे। आप अगर आपके पास ये ना भी हो तो कोई इशू नहीं, आपके पास कोई फ्रूट हो तो वो आप ऐड कर दें। यहाँ पे मैंने इसको ऐड कर दिया। अब जो हमारे पास जो थोड़ा सा रह गया ना, वो हमने इसके ऊपर अब ऐड करना। इससे पता क्या होगा कि इससे हम जो ये गरम गरम इसके ऊपर डालेंगे ना केक के ऊपर, ये सॉफ्ट हो जाएंगे और ये मज़ीद जो है लजीज हो जाएंगे। और ये आप देख रहे हैं कस्टर्ड कितना ज़्यादा थिक है। इसी तरह से बस आपने बनाना है, इसको बना के साइड पर रख देना। अब हम बनाएंगे जेली। जेली के लिए यहाँ पे सिंपल जो पैकेट वाली जेली मिलती है ना, उसमें भी हर तरह का फ्लेवर मिल जाता है और जो आपके पास अवेलेबल हो वो आप ले लें। हल्का सी नीम गर्म बॉयल आएगा ना, ये मेरे पास एक गिलास पानी था, ठीक है, और ये एक पैकेट था जेली का, और ये आपने इसके अंदर ऐड कर देना है। एकदम से पानी डाल के उसी के अंदर जेली नहीं डालनी, जब एक बॉयल आ जाएगा ना फिर आपने इसके अंदर जेली ऐड करनी है। और यहाँ पे ये देखें दो से तीन इसको बॉयल आना स्टार्ट हो गया। अब सेम आपने इसी तरीके से इसको कुक करना, ठीक है। ये देखिए अभी कितनी पतली है ना ये, इसको भी चेक करने का मैं आपको बताती हूँ कि किस तरीके से इसको चेक करते हैं। और बस जल्दी से जाएँ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। यहाँ पे दो से तीन मिनट मैंने इसको मज़ीद कुक किया और फ्लेम आपने बस मीडियम टू हाई रखनी है, लो पे आपने बिल्कुल नहीं करना। लो पे पता क्या होता है, फिर एकदम से जो है ना हमारी रेसिपी ख़राब हो जाती है। और देखें अभी लिक्विड है ना, ये फ़ौरन से नीचे आ गए और इसका मतलब हम इसको मज़ीद कुक करेंगे। यहाँ से दो से तीन मिनट मैंने जस्ट इसको और कुक किया।
और यहाँ पे हम फिर से चेक करेंगे, ये देखें ये मैंने अब प्लेट ली, इसके ऊपर ये देखें ये कैसे इसकी एक तार बनती जा रही है और ये बिल्कुल भी लिक्विड नहीं है। तो इसका मतलब ये हमारे पास रेडी हो गया। आपने सिंपल इसको निकालना है, ठीक है, इस तरह से बोल में निकाल कर अब आपने बिल्कुल इसको फ्रीज़ कर लेना है, जमने देना है। अगर ये सही थिक होगी ना तो ये फ़ौरन से जम जाएगी। तो यहाँ पे मेरे पास तकरीबन आधा घंटा हुआ मैंने जस्ट इसको रखा था। और ये देखिए इसको आप साइडों से ना नाइफ़ की मदद से, चम्मच की मदद से निकाल लें। और यहाँ पे मैंने इसको यहाँ पे निकाल लिया। इतनी मज़े की, इतनी झटपट और इतनी आसान ये रेसिपी थी। सिंपल अब आपने नाइफ़ लेनी है, कोई भी आपने शेप बनानी है तो आप वो इस किसी भी जार में डाल के ना इसकी शेप भी बना सकते हैं। और यहाँ पे मैंने इसको इस तरह से रख लिया और इस तरह से सिंपल इसको कटिंग कर लेंगे ये छोटे छोटे पीस के साथ। और कितनी आसान और कितनी झटपट रेसिपी है। मेरी हमेशा कोशिश होती है कि आपको वैसी रेसिपी सिखाऊं जो आप बहुत ही जल्दी घर में चीज़ें मिलाएं और मिक्स करें और बनाएं। और मैंने कितनी सारी रेसिपी मीठे में सिखाई हुई है। आपने कुछ भी बनाना है, कुछ भी सर्च करना है ना तो आप सिंपल यूट्यूब पे सर्च किया करें biryani recipe by chef Mehwish ji, sweet recipe by chef Mehwish ji. यहाँ पे लास्ट पे हम इसको सारा डेकोरेट कर देंगे जेली को, ठीक है। कोई भी आपको फ्लेवर अच्छा लगता हो सेम एज it is आपने यही रेसिपी ट्राई करनी है और मुझे लाजमी बताना है कि आपने ये रेसिपी ट्राई की और आपको कैसी लगी। तो यहाँ पे मुझे इजाज़त दें और ये मज़ेदार रेसिपी आपके लिए तैयार है। और मेरे जितने भी सोशल अकाउंट हैं उनको जल्दी से जाएं फॉलो करें और कमेंट में मुझे लाजमी बताइएगा, मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट रेसिपी वही बनाऊंगी। और यूट्यूब पे मेरी बेशुमार ऐसी स्वीट रेसिपीज़ हैं, ऐसी झटपट रेसिपीज़ हैं, आप मेरा चैनल ज़रूर विज़िट कीजिएगा। और ये कितना थिक और कितना मज़े का बना, इतना क्रीमी था ये।
तो कैसी लगी आपको आज की रेसिपी? उम्मीद करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी अच्छी लगी होगी। और अगर आप चाहते हैं कि हम नेक्स्ट रेसिपी आपकी पसंद की बनाएं तो जल्दी से मेरी वीडियो को लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में अपनी फेवरेट रेसिपी का नाम लिखें और मुझे इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।